कि में में हुआ का स्कूटनाला और आप देखे रहें कंप्यूटर वाल टिफसेंटिक्स टूटूप चैनल तो दूस्तों शूरू करते हैं आज का टूटोरियल दोस्तों आज की इस टूटोरियल में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने Google AdSense में अपना verify address pin कैसे verify कर सकते हैं दोस्तों आपको मालूम तो होगा ही कि जब हम Google AdSense में अपना account create करते हैं तो उसमें हमें अपने पूरी detail भरने पड़ती है और जब थोड़ी हमारे earning हो जाती है तो उसके वाद हमारा address confirm करने के लिए Google AdSense हमें एक speed post द्वारा एक pin send करता है और वो pin हमें अपने Google AdSense में verify करना पड़ता है तो दोस्तों अगर आप सिखने चाहते हैं कि कि इस तरह से अपना Google AdSense में अपना address pin कैसे verify किया जाता है तो इस वीडियो को last तक का देखते रहें तो दोस्तों कहीं जाएगा नहीं बने रहें एक computer world tip centrics youtube channel के साथ और शुरू करते हैं आज का tutorial तो दोस्तों सबसे पहले हम अपना कोई से web browser open कर लेते हैं मैं यहाँ पर Google Chrome open कर रहा हूँ और अब इसके open होते ही हम Google search बार में जाके Google AdSense टाइप करके सर्च कर लेते हैं और देखिए दोस्तों यहाँ पर जो हमें Google AdSense का सबसे फर्ष्ट लिंक नज़र आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे और अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर sign up now इस पर क्लिक करेंगे और अब देखिए दोस्तों अब हम Google AdSense की website में हैं यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है वेलकम टो AdSense उसके बाद हमारे सामने यहाँ पर तीन ओप्सन है यूर अकाउंट, यूर वेबसाइट और थर्ड है यूर इन्फरमेशन तो दोस्तों यहाँ पर हम sign in पर क्लिक करते हैं और उसके बाद हम अपना Google AdSense का address confirm करना है उसके बाद हम यहाँ पर पासवर टाइप कर लेते हैं और उसके बाद sign in पर क्लिक करेंगे और देखिए दोस्तों इसके बाद login with current account इस पर क्लिक करेंगे अगर जो आप नया account create करना चाते हैं तो यहाँ से create भी कर सकते हैं और देखिए दोस्तों हमारा Google AdSense हमारे सामने open है और आप यहाँ पर देख रहे होंगे हमारे सामने एक notification आ रही है your payment are currently on hold because you have not verified your address यह कह रहा है कि भी आपका address verify नहीं है और यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे हमारे सामने एक notification आ रही है क्योंकि हमारा भी address verify नहीं है तो दोस्तों हमें अपना address verify करना है तो हम यहाँ पर click कर लेते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि हमारी यहाँ पर पूरी detail आ रही है और आप यहाँ पर देख रहे होंगे most recent pin was generate आप यहाँ पर date देख रहे होंगे कि हमने वार्च 11 तारी को अपना यह pin generate किया था और यहाँ पर हमारा name और हमारे यहाँ पर address पूरी detail यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है और देखिए दोस्तों यहाँ पर हमें एक information आ रही है कि जो हमारा जो pin है वो 3-5 दिन बाद हम हमें post द्वारा मिल जाएगा और आप यहाँ पर देख रहे होंगे हमें यहाँ पर information आ रही है कि अगर जो हम तीन बार अगर जो गलत पिन टाइप करते हैं तो हमारे अकाउंट है यह close हो जाएगा और यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर इन्होंने चार्ट के द् पिन वेरिफाई करना है और दोस्तों इसके बाद जो हमें जो Google Adsense द्वारा जो पोस्ट हमें मिली है उसको देख लेते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यह जो पोस्ट है यह मुझे Google Adsense ने सेंड की और यहाँ पर मेरा पूरा नेम और एड्रस है और जो य दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे होंगे ठेंक्यू यूवर पिन हैज बिन एंटर करेंटली एंड़ पिन होल्ड और यूवर अकाउंट हैज बिन रिमूव और उसके बाद यहाँ पर हमारा फर्स्ट नेम और यहाँ पर पूरी डिटेल आ रही है तो दोस्तों इसके बा आया तो लाइक करना न बोलिए और एंसे ही और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल जिससे की हमारा हर अप तक पहुंचता रहे और आपको यह वीडियो कैसा लगा और अगर आपके पास हमारे लिए क्वेस्टन है कोई सोजाओ है तो आपके बाद हम इनमें योग से डिलेटेड काफी कुछ अपडेट करने वाले हैं काफी कुछ पोस्ट करने वाले हैं जो कि बिल्कुल फ्री है तो दोस्तों कहीं जाएगा नहीं बने रिए कंप्यूटर वाल टिपसेंट्रिक स्यूट अप चैनल के साथ और सिखते रहे और